Friends, welcome to my YouTube channel Genius Study 2.0 पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे 17 जनवरी में जो ऑल शिफ्ट में एसएससी जीडी की तरफ से पूछे गए क्वेश्चन है, उन सभी क्वेश्चन को मैं इस वीडियो में एनालिसिस कराऊंगा और आपके लिए वो भी क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आने वाले एग्जाम में आपके लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। तो दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर ये पीडीएफ आप बिल्कुल फ्री में पाना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा व्हाट्सएप ग्रुप का, तो आप लोग उससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज्वाइन हो जाइए, जिससे आपको ये पीडीएफ जो है फ्री में एकदम मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। 17 जनवरी का ऑल शिफ्ट के क्वेश्चन है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन आज के एग्जाम में पूछा गया था, चलिए आप लोग देखें। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन पूछा गया था आज के एग्जाम में कि देश के जीडीपी का आकलन किस क्षेत्र से संबंधित है। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही आंसर था कि देश के जीडीपी का आकलन जो फ्रेंड्स है वो है आर्थिक क्षेत्र से। तो सही आंसर की बात करें तो आंसर था आर्थिक क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था कि कौन सा महासागर एस आकार का होता है। तो दोस्तों, जो एस आकार का महासागर होता है वो होता है अटलांटिक महासागर। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा अटलांटिक महासागर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था आप सभी के क्वेश्चन में कि जल्लीकट्टू मूलतः किस देश का एक मूल रूप से त्यौहार है। तो फ्रेंड्स, ये जो जल्लीकट्टू है ये मूलतः एक प्रकार का जो फ्रेंड्स है ये तमिलनाडु का एक त्यौहार है। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था आप सभी के स्क्रीन पर कि हरित क्रांति किस फसल से संबंधित है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था कि जो हरित क्रांति है किस फसल से संबंधित है। तो फ्रेंड्स, हरित क्रांति जो है ये फ्रेंड्स चावल और गेहूं फसल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था आप सभी के स्क्रीन पर कि परमाणु क्रमांक 12 किस तत्व का होता है। तो फ्रेंड्स, जो परमाणु क्रमांक तत्व 12 होता है ये फ्रेंड्स मैग्नीशियम का होता है और मैग्नीशियम का प्रतीक जो फ्रेंड्स होता है वो Mg होता है। तो ये आप ध्यान से देख लीजिएगा, मैग्नीशियम इस प्रश्न का सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था कि मई 2022 में भारत के विदेश सचिव कौन थे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछ रहा था कि मई 2022 में भारत के विदेश सचिव कौन थे। तो फ्रेंड्स सही आंसर था विनय मोहन क्वात्रा। ये जो फ्रेंड्स विनय मोहन क्वात्रा हैं ये मई 2022 में भारत के विदेश सचिव थे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि सीता का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। तो दोस्तों ये तो कंफर्म नहीं कि कौन सा इनमें से था, लेकिन सीता के पर्यायवाची होते हैं फ्रेंड्स यानी कि वैदेही, जानकी, भूमिजा, जनकतनया और जनक नंदिनी, रामप्रिया। तो फ्रेंड्स ये इतने सीता के पर्यायवाची हैं। आपके एग्जाम में जो भी था पूछा गया वो आप देख लीजिएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि विश्व में हरित क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है। तो फ्रेंड्स विश्व में हरित क्रांति के जनक के रूप में जो फ्रेंड्स है वो नॉर्मन बोरलॉग को जाना जाता है। तो सही आंसर क्या था, नॉर्मन बोरलॉग। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि वॉलीबॉल में एक टीम में कितने फील्ड खिलाड़ी होते हैं।
तो फ्रेंड्स वॉलीबॉल की एक टीम में जो फ्रेंड्स खिलाड़ियों की संख्या होती है वो होती है छः। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा छः खिलाड़ी होते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि कोली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो फ्रेंड्स कोली नृत्य जो है ये फ्रेंड्स महाराष्ट्र से संबंधित है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र राज्य से संबंधित है कोली नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप सभी के एग्जाम में पूछा गया था कि माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली महिला कौन थी? तो फ्रेंड्स माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली जो महिला थी उनका नाम था संतोष यादव। तो इस फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? संतोष यादव। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था। तो फ्रेंड्स भारत की जो पहली महिला राज्यपाल थी वो थी सरोजिनी नायडू। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा सरोजिनी नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप लोग बताएंगे कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो फ्रेंड्स ये जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था इसमें सबसे पहले बलिदान जो फ्रेंड्स है वो मंगल पांडे ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था आप सभी के एग्जाम में कि सैंडर्स की हत्या किसने की थी? तो फ्रेंड्स सैंडर्स की हत्या जो है वो फ्रेंड्स भगत सिंह ने की थी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? भगत सिंह। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप सभी के एग्जाम में पूछा गया था कि क्रिकेट के पहले विश्व कप का नाम क्या था? तो फ्रेंड्स क्रिकेट के पहले विश्व कप का जो फ्रेंड्स नाम था वो था प्रूडेंशियल कप। तो ध्यान से देख लीजिए, क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रूडेंशियल कप। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि भारत का रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, यानी कि आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? तो फ्रेंड्स भारत में रिजर्व बैंक की स्थापना जो फ्रेंड्स है एक अप्रैल 1935 को की गई थी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? एक अप्रैल 1935। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों आप लोगों ने अगर अभी तक वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं किया है तो आप लोग इस वीडियो को सभी दोस्तों के पास जरूर शेयर करिएगा, जिससे उनको भी काफ़ी बेनिफिट होगा और हमें भी काफ़ी मोटिवेट मिलेगा। तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि अलमाटी बांध किस नदी पे बनाया गया है और ये कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स ये जो अलमाटी बांध है ये बनाया गया है कृष्णा नदी पर और ये कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स ये कर्नाटक राज्य में है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि रोलेट एक्ट किस वर्ष यानी कि किस वर्ष पारित किया गया था? तो फ्रेंड्स ये जो रोलेट एक्ट है ये फ्रेंड्स उन्नीस सौ उन्नीस को पारित किया गया था। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ उन्नीस। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि भूकंप का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? तो क्वेश्चन काफ़ी सिंपल दोस्तों थे, आप सभी को मैंने क्वेश्चन आप पिछले वाली वीडियो में करा रखे हैं। तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा कि भूकंपों का अध्ययन जो फ्रेंड्स है वो सिस्मोलॉजी में किया जाता है, क्योंकि क्वेश्चन आज के एग्जाम में काफ़ी रिपीट हुए हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, मैं जितनी वीडियो एग्जाम एनालिसिस से कराता हूँ सारी देखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा SSC GD में रिपीट हो रहे हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो फ्रेंड्स रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो फ्रेंड्स है वो स्वामी विवेकानंद ने की थी। तो सही आंसर हो जाएगा स्वामी विवेकानंद।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि किस देश को उगते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है? तो फ्रेंड्स किस देश को? तो फ्रेंड्स जापान देश को जो फ्रेंड्स है उगते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है। तो सही आंसर हो जाएगा जापान। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो फ्रेंड्स भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत जो फ्रेंड्स है वो 8 अगस्त 1942 को हुई थी। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा 8 अगस्त 1942। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि भारत में सफ़ेद क्रांति का जनक कौन है? दोस्तों क्रांति से संबंधित क्वेश्चन देखें, आज के एग्जाम में तीन पूछे गए थे, तो एक बार आप इससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन है जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि आने वाले एग्जाम में हो सकता है फिर इसी से क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे, तो ध्यान से पढ़िएगा। तो फ्रेंड्स भारत में सफ़ेद क्रांति का जनक जो है डॉक्टर वर्गीज कुरियन को कहा जाता है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा doctor Verghese Kurien. Next question friends पूछा गया था कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो फ्रेंड्स लोकसभा का सदस्य बनने के लिए जो फ्रेंड्स न्यूनतम आयु है वो 25 वर्ष होनी चाहिए। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा 25 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो फ्रेंड्स भारत का जो राष्ट्रीय जलीय जीव है वो फ्रेंड्स है गंगा डॉल्फिन। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? गंगा डॉल्फिन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स बताएंगे कि प्रथम क्रिकेट विश्व कप जीतने वाला देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स प्रथम क्रिकेट विश्व कप जीतने वाला जो फ्रेंड्स पहला देश है वो है यानी कि वेस्ट इंडीज। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? वेस्ट इंडीज इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफल होने पर राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के आधार पर लगाया जाता है? तो फ्रेंड्स आर्टिकल 356 के आधार पर। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा आर्टिकल 356। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि किस अनुच्छेद के तहत 6 से 14 वर्षों तक के बीच बच्चों के लिए शिक्षा का आधिकारिक मूल अधिकार माना जाता है? तो क्वेश्चन को समझिएगा, आर्टिकल से संबंधित है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स किस अनुच्छेद के तहत 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार माना जाता है? तो फ्रेंड्स आर्टिकल 21 का ए। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा आर्टिकल 21 का ए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि चंद्रमा पर मानव को पहुंचने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान का नाम क्या था? तो फ्रेंड्स चंद्रमा पर मानव को पहुंचाने वाला जो प्रथम अंतरिक्ष यान था उसका नाम था अपोलो 11। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? अपोलो 11। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि विश्व की सबसे बेस्ट व्यापारिक नदी कौन सी है? तो फ्रेंड्स ये जो विश्व की सबसे व्यापारिक नदी है वो फ्रेंड्स है राइन नदी। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर क्या हो जाएगा? राइन नदी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप लोग देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये फ्रेंड्स सदाबहार वन जो है ये फ्रेंड्स विषुवतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? विषुवतीय क्षेत्र।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किसे भूमध्य सागर की कुंजी कहा जाता है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो भूमध्य सागर की कुंजी जो फ्रेंड्स है वो किसे कहा जाता है? तो कहा जाता है जिब्राल्टर जल संधि को। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा जिब्राल्टर जल संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप सभी के एग्जाम में पूछा गया था कि हजार झीलों की भूमि के नाम से किसे कौन सा प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स हजार झीलों की भूमि के नाम से कौन सा प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स है फिनलैंड। तो सही आंसर हो जाएगा फिनलैंड। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि श्वेत पेरिल गणतंत्र के नाम से कौन सी देश जाना जाता है, यानी कि कौन सा देश जो है वो श्वेत पेरिल गणतंत्र के नाम से जाना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, हो सकता है आने वाले एग्जाम में रिपीट हो सकता है क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा बेलारूस। ध्यान से देखिएगा कि श्वेत पेरिल गणतंत्र के नाम से जो फ्रेंड्स है बेलारूस देश जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप सभी के स्क्रीन पर है, चलिए बताइएगा कि मलेशिया की सिलिकॉन घाटी किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स मलेशिया की सिलिकॉन घाटी जो फ्रेंड्स है वो कहा जाता है पेनाग को। तो सही आंसर हो जाएगा पेनाग। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि ब्रांड वे के नाम से कौन सा नगर जाना जाता है? तो फ्रेंड्स ब्रांड वे के नाम से जो फ्रेंड्स है वो न्यूयॉर्क देश जाना जाता है। तो सही आंसर की बात करें तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा न्यूयॉर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 37 है कि क्वेकर सिटी के उपनाम से कौन सा नगर जाना जाता है? तो फ्रेंड्स क्वेकर सिटी के नाम से जो फ्रेंड्स है फिलाडेल्फिया जो है नगर ये जाना जाता है। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा फिलाडेल्फिया। दोस्तों आप सभी के लिए खुशखबरी बता दूं कि मैंने एक आप सभी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट बनाया है। अगर आप किसी वैकेंसी से रिलेटेड, किसी जॉब से रिलेटेड या आप किसी भी चीज़ से ज़रूरी इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर आपको आएंगे तो आपको मिल जाएगा। और वेबसाइट को आपको कैसे मिलेगी तो आपको सबसे पहले गूगल पर आना है, गूगल पर सर्च करना है आपको न्यूज़ जारी डॉट कॉम करके। आप जब न्यूज़ जारी डॉट कॉम करके सर्च करेंगे तो आप सभी के इस होम पेज पर गूगल में आ जाएगी, उस पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पे आपको लेटेस्ट अपडेट, न्यू अपडेट और रिजल्ट एडमिट कार्ड से संबंधित सारी डिटेल आपको प्राप्त होती रहेंगी कि कौन सा एग्जाम कब होगा, कितनी डेट को होगा, हर एक चीज़ को मैं अपडेट करता रहता हूँ डेली वाइज। तो आप लोग उस पर वेबसाइट पर जाइएगा और फॉलो करिएगा और आपको अपनी जो भी जॉब में फॉर्म डालना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि किस देश का प्राचीन नाम पारसिया है? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा यानी कि ईरान। किस देश का? ईरान देश का प्राचीन नाम क्या था? पारसिया। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि जाम्बीजिया का प्राचीन नाम क्या है? तो फ्रेंड्स जाम्बेजिया का प्राचीन नाम जो फ्रेंड्स है वह उत्तरी रोडेशिया। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा उत्तरी रोडेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि किस देश को वनों का देश कहा जाता है? तो फ्रेंड्स किस देश को वनों का देश कहा जाता है? तो वह है कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा, ध्यान से देख लीजिएगा। ये क्वेश्चन जितने मैं करा रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आज के एग्जाम में पूछे गए थे 17 जनवरी को ऑल शिफ्ट में, तो वो भी क्वेश्चन इसमें ऐड किया हूँ कि स्वर्णिम पैगोडा का देश के नाम से कौन सा देश जाना जाता है।
तो फ्रेंड्स स्वर्णिम पैगोडा के देश के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा म्यांमार। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर क्या हो जाएगा? म्यांमार। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप लोग बताएंगे कि लादंग चलवासी कृषि किस देश से संबंधित है? ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो फ्रेंड्स लादंग चलवासी कृषि जो फ्रेंड्स है ये मलेशिया देश से संबंधित है। तो सही आंसर हो जाएगा मलेशिया। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व में निकल का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स विश्व में जो निकल का सबसे बड़ा यानी कि निर्यातक देश है वो फ्रेंड्स है कनाडा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? कनाडा इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स कि मेसाबी रेंज किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसका संबंध है लौह अयस्क से। मेसा मेसाबी रेंज जो फ्रेंड्स है वो किससे संबंधित है? लौह अयस्क से। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक जो फ्रेंड्स देश है वो है मैक्सिको। तो सही आंसर की बात करें तो सही आंसर हो जाएगा मैक्सिको। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप लोग बताएंगे कि मुंबई से यूरोप जाने के लिए किस नहर जलमार्ग से होकर गुजरना पड़ेगा? तो फ्रेंड्स अगर आप मुंबई से यूरोप जाने के लिए सोच रहे हैं तो किस जलमार्ग से होकर गुजरना पड़ेगा? तो फ्रेंड्स वो है स्वेज जलमार्ग। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? स्वेज इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि मेघ गर्जन वायुमंडल की किस परत से होता है? तो फ्रेंड्स मेघ गर्जन जो है ये वायुमंडल की फ्रेंड्स क्षोभ मंडल से होता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? क्षोभ मंडल। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि संचार उपग्रह किस वायुमंडल स्तर में स्थित है? तो फ्रेंड्स संचार उपग्रह जो है ये किस वायुमंडल स्तर में है? तो फ्रेंड्स सही आंसर की बात करें तो सही आंसर हो जाएगा आयन मंडल। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया था कि दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसे इतिहासकारों ने विरोधियों का मिश्रण बताया है? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। क्या? मोहम्मद बिन तुगलक को। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स है कि किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक शासन किया था? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आज के एग्जाम में पूछा भी गया था। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर की बात करें ना तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा तुगलक वंश। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? तुगलक वंश। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि लोदी वंश की स्थापना किसने की थी? ये भी क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स। तो लोदी वंश की स्थापना जो फ्रेंड्स है वो की थी बहलोल लोदी। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा बहलोल लोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि भारत में डच का सबसे प्रारंभिक उपनिवेश कहाँ था? तो फ्रेंड्स भारत में जो डच का सबसे प्रारंभिक उपनिवेश था वे फ्रेंड्स मसूलीपट्टनम में था। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा मसूलीपट्टनम। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि डंडी मार्च कब आरंभ हुआ था? तो फ्रेंड्स डंडी मार्च यात्रा जो फ्रेंड्स है ये प्रारंभ हुई थी 12 मार्च 1930 में। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा 12 मार्च 1930। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोरी चौरा कांड किस स्थान पर हुआ था? तो फ्रेंड्स ये जो चोरी चौरा कांड है ये उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो फ्रेंड्स ये गोरखपुर में हुआ था। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? गोरखपुर।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाकिस्तान के किस प्रांत में स्थित मोहनजोदाड़ो की प्राचीन सभ्यता का स्थल है? तो फ्रेंड्स सही आंसर की इसके बात करें तो सही आंसर हो जाएगा सिंधु। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स की आप सभी के स्क्रीन पर कि होमो इरेक्टस की खोपड़ी निम्नलिखित में से किस प्रागैतिहासिक भारतीय स्थल में पाई गई थी? ये क्वेश्चन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भी भी आई क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं कि हो सकता है आने वाले एग्जाम में पूछ सकता है। तो सही आंसर हो हथनोरा। इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? हथनोरा। ध्यान से देख लीजिएगा इस प्रश्न का सही आंसर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस हड़प्पा वाले स्थल पर जुताई वाले क्षेत्रों के प्रमाण मिले हैं? तो फ्रेंड्स निम्नलिखित में से किस हड़प्पा वाले स्थल पर जुताई वाले क्षेत्रों के प्रमाण मिले हैं? तो फ्रेंड्स सही आंसर की बात करें तो सही आंसर हो जाएगा कालीबंगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आज के एग्जाम में पूछा गया था कि नंद वंश का अंतिम शासक निम्न में से कौन था? तो फ्रेंड्स नंद वंश का अंतिम शासक था वो था धनानंद। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? धनानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप लोग बताएंगे कि वेदांगों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अनुष्ठान को दर्शाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो सही आंसर हो जाएगा कल्प जो शब्द है ये फ्रेंड्स वेदांगों के संदर्भ में जो फ्रेंड्स है अनुष्ठान को दर्शाता है। तो सही आंसर हो जाएगा कल्प। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित नदियों में से किसे वैदिक काल में पुरासरणी के नाम से भी जाना जाता था? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा रावी नदी को। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजकीय प्रतीक पर शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया था? तो फ्रेंड्स ये जो राजकीय यानी कि राजकीय प्रतीक शब्द है सत्यमेव जयते, ये फ्रेंड्स लिया गया था मुंडकोपनिषद से। तो सही आंसर हो जाएगा मुंडकोपनिषद। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि शून्य की खोज किसने की थी? तो फ्रेंड्स शून्य की खोज जो है वो आर्यभट्ट ने की थी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? आर्यभट्ट। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? तो फ्रेंड्स किस विदेशी यात्री ने? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा मेगस्थनीज ने। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 64 है कि नालंदा विश्वविद्यालय किस लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स ये जो नालंदा विश्वविद्यालय है ये फ्रेंड्स बौद्ध धर्म दर्शन के लिए प्रसिद्ध है। तो सही आंसर की बात करें तो बौद्ध दर्शन के लिए प्रसिद्ध है। और दोस्तों ये रहा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन कि कौन से पुर्तगाली नेता ने ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की थी? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा फ्रांसिस्को डी अल्मोडा ने। इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा, ध्यान से देख लीजिएगा, फ्रांसिस्को डी अल्मोडा। तो दोस्तों आज के कैसे लगे क्वेश्चन? आने वाले एग्जाम में आप सभी का एनालिसिस में वीडियो आप सभी को देता रहूंगा शाम को 6 बजे। ऑल शिफ्ट का मैं एक ही वीडियो दूंगा, लेकिन सभी जितने भी आपके डेली एग्जाम होते हैं सभी का निचोड़ आपको शाम को मिल जाया करेगा। तो इस वीडियो को जरूर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करिएगा। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं दोस्तों इसी तरीके के नेक्स्ट एनालिसिस वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।